अभी मौजूद है हमारे साथ सुदेश आर्य जी और उन्हें bsp में एक बड़ी जिम्मेदारी मिली है। जो आदर्श नगर जिला है उसके उनको सचिव बनाया गया है बहन जी की तरफ से। उनको ये भूमिका और उनको ये एक पद दिया गया है। सर, क्या लग रहा है इस अब जिम्मेदारी बढ़ गई है आपकी, पहले आप कार्य करता है और आठ नौ महीने बाद delhi में चुनाव हैं, कैसे देखते हैं?
जय भीम, नमो बुद्धाय आपके चैनल को। ये जो जिम्मेदारी है ये हम सभी के लिए पहली प्रमुखता है कि हम बहुजन समाज को जगाएं और क्योंकि हमारे बहुजन समाज में जो हमारी नेत्री हैं वो एक ही नेता है पूरे बहुजन समाज पर, बाकी हम लोग सब कार्यकर्ता हैं, कोई छोटे कोई बड़े कार्यकर्ता, कोई नेता हमारी एक ही बहन कुमारी mayawati जी। तो अब जो जिम्मेदारी मिली है हमें, पहले जो जिम्मेदारी मिली थी हमने उसका निर्वाह किया, शायद प्रसार हमारे संगठन ने उसको देखा होगा, उस काम को देखा होगा, तो हमें थोड़ा उससे अलग हटके जिम्मेदारी दी गई है। तो हमें लगता है delhi में बदलाव की ज़रूरत है, बदलाव हो सकता है अगर सही से काम किया जाए, क्योंकि हम आप हमारे साथ खुद रहे हैं कई जगह, आप लोगों ने ग्राउंड रिपोर्टिंग की थी, तो उसमें हम लोगों ने देखा किस तरह से बहुजन समाज तिलमिलाया हुआ है और परेशान है और वो चाहता है उसकी गुलामी की बेड़ियाँ टूटें, जो मान्यवर साहब बहन जी का जो संघर्ष है वो लोगों तक पहुँचे, तो वही हम लोग काम करने की कोशिश करेंगे। जो भी हमारे कार्यकर्ता हैं, जो भी हमारे वो हैं, उन सभी को सर सम्मान, उनको संगठन के साथ जोड़ने के काम करेंगे, जिम्मेदारियां देंगे और जिम्मेदारियों का साथ उनके साथ हम लोग विश्वास साथ काम करना चाहते हैं।
सुदेश जी, हम अगर हम बात करें यूपी की, तो योगी सरकार ने सत्रह ओबीसी जातियों को एस सी एस टी के दायरे के अंदर ला दिया, तो आप इसे कैसे देखते हैं, कितना नुकसान होगा एस सी एस टी का इससे?
देखिए, सरकार अभी सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन के हिसाब से जो भी जातियां ओबीसी से एससी में कन्वर्ट की गई हैं उनको कोई भी रिजर्वेशन पैदा नहीं होता हुआ दिख रहा है, ना होगा।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
modi सरकार ने, योगी सरकार ने ये भ्रमित करने के लिए संविधान की कॉन्स्टिट्यूशन में छेड़छाड़ करके इस तरह लोगों को गुमराह करने का ये षड्यंत्र किया।
हम्म।
जिस तरह गुजरात में modi जी को जनरल से ओबीसी में लेके आए थे पिछड़ा में, तो इसी तरह ये खेल है जातियों का।
हम्म।
बाबा साहब को अगर हम लोग मानते हैं, समझते हैं, मानवर साहब को मानते हैं, तो बहुजन समाज ही शब्द एक जाति स्वरूप है। बाबा साहब को मानते हैं तो वो समझ लीजिए जमात की बात करते थे, जाति की बात नहीं करते थे, वो जाति के विरोधी थे, तो हम भी जाति का विरोध करते हैं।
हम्म।
तो बहुजन समाज
क्या क्या ऐसा कुछ है संविधान में कि जो स्टेट गवर्नमेंट है वो किस जातियों को जैसे चाहे जिस कैटेगरी में डाल सकती है?
संविधान के जो अमेंडमेंट करके कई सरकारों ने, कांग्रेस ने इस तरह का पूरा छेड़छाड़ करके कर दिया है कि जातियों का संवैधानिक रूप से अप और डाउन ग्रेड हो सकता है, कर सकती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कॉन्स्टिट्यूशन का राइट है, चाहे विधायिका हो चाहे पार्लियामेंट बोर्ड हो, दोनों में बदलाव हो सकता है।
हम्म।
ये अमेंडमेंट है, कानूनी प्रक्रिया है, जो जनमत से चुना जाता है वो सरकार उसको बदलाव कर सकती है, ये है।
सर, क्या लग रहा है जब देश के प्रधानमंत्री संसद में खड़े होकर कहते हैं कि लोकतंत्र हमारे देश में संविधान से नहीं बना, बरसों से बहुत पहले से है। तो सर क्या सोचते हैं आप इसको, कैसे देखते हैं एक देश?
अहम मुद्दा। आ, मैंने मैंने दो दो दिन पहले इस पर एक, एक दिन पहले आर्टिकल भी लिखा है और ये बहुत गंभीर चिंतन है।
हाँ हाँ।
और सारे विपक्ष को, खासकर उन जो जो बहुजन समाज की बात कर रहे हैं, राजनीतिक दल चाहे सत्ता में केंद्र में बैठे, उसमें संविधान में बैठे हैं नहीं बैठे, चाहे भले उनको सीट नहीं आई है, लेकिन उनको आवाज़ उठानी चाहिए कि प्रधानमंत्री मोदी जैसे एक शख्स ने जो प्रधानमंत्री सर्वोच्च पद पर बैठा हुआ है, उस वक्त व्यक्ति बोलता है कि भैया कि सदियों से लोकतंत्र चला आ रहा है, तो उनको पता होना चाहिए लोकतंत्र बाबा साहब भीमराव अंबेडकर 1946 के बाद जो संविधान लिखा गया, उन्नीस सौ उनचास में जिसे प्रबुद्ध करके बाबा साहब ने संविधान सभा को दिया, उसके बाद लोकतांत्रिक प्रक्रिया चालू हुई है।
हम्म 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 हाँ हाँ हम्म।
और जिस लोकतंत्र की बात करें वो उसमें राजतंत्र होता था, राजशाही होती थी, जनता द्वारा चुना हुआ, जनता के द्वारा हुआ नहीं, लोकतंत्र की स्थापना ही भारत में 1950 के बाद हुई है।
क्या जब मुगलों का राज था तब भी लोकतंत्र था?
इस बात को गांठ बांध ली, प्रधानमंत्री मोदी झूठ बोल रहे हैं, अपमानित किया उन्होंने संविधान को, और संविधान सभा में बैठकर ऐसे अपशब्द अगर संविधान के प्रति कोई व्यक्ति बोलता है तो उसको भी दंडित करने का काम करना चाहिए माननीय राष्ट्रपति महोदय को, क्योंकि ये मामला उच्च सदन के जो वहाँ के प्रिंसिपल हैं, जो अभी जो बनाए गए हैं बिरला जी, जो वहाँ के उपाध्यक्ष अध्यक्ष हैं सदन के, उनको इस पर कार्रवाई करनी चाहिए प्रधानमंत्री के विरुद्ध, और उनको चाहे दो दिन के लिए एक दिन के लिए सस्पेंड करना चाहिए पार्लियामेंट से।
नहीं तो कहीं ना कहीं मोदी जी हाँ हाँ हम्म। सुदेश जी, मेरा आखिरी सवाल यह है, bsp ने एक बड़ा कदम उठाया है और 50 परसेंट युवाओं को हिस्सेदारी दे रही है bsp का ये ऑफिशियल निर्णय फैसला, क्या लग रहा है इससे कितना फायदा होगा आने वाले चुनाव में?
अरे आप समझिए, मैं बताऊँ तो युवाओं की जिम्मेदारी बहन जी ने आज से नहीं गई, लगभग दो तीन चार साल पहले से ही बोला है, मानवर साहब के टाइम से युवाओं के साथ मानवर साहब ने बात कही है, तो बहन जी ने उस बात को आगे बढ़ाया, बल्कि साठ परसेंट से पचास परसेंट से ऊपर के युवाओं की जिम्मेदारी दी जा चुकी है।
हाँ हम्म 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 हम्म।
अब युवाओं की हम जैसे लोगों की जिम्मेदारी बनती है कि हम बहन जी के उन सपनों को, उनका नीतियों को आगे लोगों तक पहुँचाएँ, जो बाबा साहब मानवर साहब के संघर्ष की थी। तो बहन जी का जो नीति थी, जो हम लोग समझ पाए हैं, वो हम लोगों तक पहुंचा रहे हैं। बसपा का नीति है सर्व समाज की नीति अब मानी जा रही है कि संविधान को मानते हैं, संविधान सर्व समाज से बना हुआ है। तो हमें लगता है कि युवाओं की जो जिम्मेदारी है, युवाओं की भागीदारी है, वो अपनी भागीदारी को और बढ़ाएँ। और हम जैसे युवा अगर जुड़े हैं तो हम चाहते हैं युवा और हम लोग जुड़ें, और यही बहन जी की नीति है।
थैंक यू. ये थे हमारे साथ सुदेश आर्य जी। अब आप समझ सकते हैं एक देश का प्रधानमंत्री अगर संसद में खड़े होकर कहता है कि सदियों से यहाँ पर लोकतंत्र था, तो आप समझ सकते हैं जब मुगलों का राज रहा तब भी लोकतंत्र था, अंग्रेज आए तब भी लोकतंत्र था, तो आप समझ सकते हैं कि इस देश का प्रधानमंत्री जब ऐसे बोलता तो देश किस दिशा में जा रहा होगा।
आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और ताज़ा अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।